अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर लें, बेल वाली नोटिफिकेशन, ऑल नोटिफिकेशन, जिससे आपको मेरे चैनल की सारी नई वीडियो अपडेट मिलती रहें। तो आंगनबाड़ी बहनों की आज बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। आइए मैं ये खबर आपको दिखा देती हूँ। ये खबर जो है तो ये बहुत बड़ी खबर है बहनों, निकल के आ रही है आप लोगों के लिए कि इसको खबर को पूरी आप देखिए, जिन्होंने ना देखी हो खबर को भी देख सकता है। इसमें ये सारा चीज़ दिया है कि हर लाभार्थी से लिया जाएगा फीडबैक, गड़बड़ी पर होगी संबंधित खिलाफ कार्रवाई। एस राधा चौहान ने कहा है, पर मुख्य सचिव एस राधा चौहान ने कहा। और कुछ उसके साथ साथ कुछ अन्य फैसले भी, अहम फैसले उन्होंने लिया है कि तिरपन हज़ार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भर्ती भी होगी, नियुक्ति होगी। फीडबैक के लिए कॉल सेंटर से हर माह एक लाख की कॉल भी की जाएगी। हर आंगनवाड़ी केंद्र की होगी जियो टैग टैगिंग, जियो से टैगिंग होगी। पोषण उत्सव को हर माह फोटो पर भी अपलोड किया जाएगा अपने पोर्टल वेबसाइट पर जो है, जहां बच्चों की संख्या आपने दर्ज किया है, आधार संख्या, तो वहीं पे फोटो, पोषण उत्सव की जो फोटो है वो भी वहीं पे ऑप्शन आता है, दर्ज किया जाएगा। तो खबरें आइए विस्तार से जान लेते हैं। और आगे क्या है खबर कि महिला कल्याण बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग को अपर मुख्य सचिव एस राधा चौहान ने बताया कि आंगनवाड़ी केंद्रों पर पोषाहार वितरण में गड़बड़ी रोकने के लिए आनलाइन निगरानी की जाएगी। जैसे कि आप वीडियो में आपने देखा होगा कि जो है कल एक वीडियो सुपरवाइजर और पोषाहार के एक आंगनबाड़ी की एक वीडियो वायरल हुई, ऑडियो वायरल हुई थी। उस ऑडियो में जो है आंगनबाड़ी किस सुपरवाइजर आंगनबाड़ी से किस तरह पैसे की मांग कर रही है रुपए की, तो इस तरह सारी ये गड़बड़ी रोकने के लिए अब ऑनलाइन उसी की निगरानी के लिए ये सब किया जा रहा है कि सभी लाभार्थियों को डाटाबेस ऑनलाइन किया जाएगा और हर माह वितरित होने वाले पोषाहार की डिटेल आंगनवाड़ी कार्यकर्ता ऑनलाइन फीड करेंगी। लाभार्थियों को पोषाहार समय से मिल रहा है कि नहीं, कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं है, इसके लिए हर माह करीब एक लाख लोगों को केंद्रीकृत कॉल सेंटर से कॉल करके फीडबैक भी लिया जाएगा। किसी सेंटर पर फीड हुए डाटा और फोन से मिले फीडबैक में विरोधाभास पर संबंधित व्यक्ति पर कार्रवाई भी की जाएगी। उत्तर प्रदेश में पोषाहार वितरण से लेकर वजन मापने तक करीब डेढ़ करोड़ लाभार्थियों का ऑनलाइन रियल टाइम मॉनिटरिंग के मास्टर प्लान से व्यवस्था को जो डिजिटल पारदर्शी बनाने के बारे में बताते हुए एस राधा चौहान ने कहा कि जो लाभार्थी हैं उनके मोबाइल नंबर और आधार नंबर के हिसाब से सूचनाएं हमारे पास है। हमारे पास चालीस सीटों का सेंटर भी है। जब आंगनवाड़ी केंद्रों से रिपोर्ट आ जाएगी तब कॉल सेंटर से कॉल करके राशन की मात्रा और गुणवत्ता के बारे में फीडबैक लिया जाएगा। एक ही दिन में बांटा जाएगा राशन। यहाँ पे नई व्यवस्था के तहत नई व्यवस्था के तहत आंगनवाड़ी केंद्र पर राशन एक ही दिन बांटा जाएगा। उस दिन फीडबैक भी उस दिन कोई भी आंगनवाड़ी केंद्र पर जाकर देख सकता है। इसे पोषण उत्सव का नाम दिया गया है। कोरोना महामारी से बंद चल रहे आंगनवाड़ी केंद्र जैसे ही खुलेंगे, इसे शुरू कर दिया जाएगा। तकनीक उपयोग से पोषाहार वितरण में होने वाली धांधली रोकने के प्रयासों पर कहा कि हर आंगनवाड़ी केंद्र को जियो टैग करते हुए पोर्टल पर पोषण उत्सव की फोटो अपलोड करने की सुविधा दी गई है। जब फोटो अपलोड होगी तो ऐसा नहीं होगा कि पिछले महीने और अगले महीने का फोटो एक ही हो। आ, समय और तारीख के साथ जीपीएस लोकेशन भी रहेगी, साथ में ऑन रहेगी। आइए और आगे खबर में जान लेते। सर्वे से जानेंगे आंगनवाड़ी केंद्रों की दुर्दशा का हाल, यानी आंगनवाड़ी केंद्रों की दुर्दशा सुधारने और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की कमी को पूरा करने पर एस राधा चौहान ने कहा कि सर्वे के जरिए यह देखेंगे कि सभी आंगनवाड़ी में मूलभूत सुविधाएं हैं क्या, उसमें क्या सुविधाएं हैं और क्या नहीं सुविधाएं हैं, क्या होना चाहिए। ये सभी जिलों में आंगनवाड़ी केंद्रों की दशा सुधारने के साथ ही बच्चों के लिए बेबी किट्स भी भेजे जाएंगे। तिरपन हजार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को भर्ती का करने का जो जियो जारी किया गया है, जिनकी भर्ती प्रक्रिया जल्द ही शुरू कर दी जाएगी। काउंसलिंग केंद्रों पर महिलाओं को दी जाएगी पौष्टिक रेसिपी बनाने की ट्रेनिंग, यानी जो भी केंद्र केंद्र में है, केंद्रों पर ही अब आंगनवाड़ी महिलाओं को जो है उनको पौष्टिक रेसिपी बनाने की ट्रेनिंग भी देंगी। पोषण उत्सव के लाभार्थियों को हर जानकारी आंगनवाड़ी केंद्रों पर एक छत के करीब नीचे नीचे दी जाएगी। काउंसलिंग के साथ ही महिलाओं को सिखाया जाएगा कि वह दैनिक आहार में कौन-कौन सी पौष्टिक पौष्टिक रेसिपी बन बना सकती हैं। के साथ मिलकर होने वाले आंगनवाड़ी केंद्रों पर सर्वे, डॉक्टर मरिका ने कहा, इनमें आंगनवाड़ियों से आधारभूत सुविधाओं का सर्वे किया जाएगा। आंगनवाड़ी आधारभूत सुविधाओं का सर्वे किया जाएगा। इसको फाइंडिंग शिक्षा विभाग के प्रेरणा ऐप में एक ट्रैक बनाकर दर्ज होगी। इससे पता चल जाएगा कि किस आंगनवाड़ी में क्या समस्या है, कहाँ बिजली की दिक्कत है, कहाँ बिल्डिंग की, जिसके बाद उन केंद्रों को कमियों को दूर किया जाएगा। पोषण उत्सव के बारे में बताया कि काउंसलिंग के दौरान माता-पिता पूरे एक दिन का हाल पूछेंगे, उसे नोट करते रहेंगे कि क्या खाया। आंगनवाड़ी केंद्र पर बच्चों को, गर्भवती महिलाओं को न्यूट्रिशन मिशन निदेशक कपिल सिंह पोषाहार की क्वालिटी चेक करने के लिए त्रिस्तरीय समितियां भी बनाई जाएंगी। ये कमेटियां जिला स्तर, ब्लॉक स्तर, ग्राम स्तर पर होगी जो निगरानी करेंगी। उन्होंने कहा कि ये जो तीन कमेटियां बनाई जाएगी, वो तीन कमेटियों में ब्लॉक स्तर पर और एक ग्राम स्तर पर और एक जिला स्तर पर ये निगरानी जो सब इस सब चीज़ों की निगरानी करेंगी। पोर्टल पर पोर्टल पर ऊंचाई फीड करते ही पता चला जाएगा कि बच्चे का कुपोषण जो है पोर्टल पर ऊंचाई वजन फीड करते ही पता चलेगा बच्चे का कुपोषण। कपिल ने कहा सिंह कपिल सिंह ने कहा कि पोर्टल पर ऊंचाई फीड करते ही बच्चों का कुपोषण पता चल जाएगा। आंगनवाड़ी केंद्रों पर बच्चों और गर्भवती महिलाओं को वजन मापने के लिए एक लाख मशीनें भेजी जा चुकी हैं। साथ ही ऊंचाई और वजन फीड करते ही बच्चे के कुपोषण का पता चल जाएगा। यूपी ने न्यूट्रिशन मिशन के निदेशक कपिल सिंह ने बताया कि जिले में वजन मापने की मशीन भेज रहे हैं, करीब एक लाख भेज दी गई है, बाकी जल्द भेज दी जाएगी। छः दशमलव पाँच लाख ग्रोथ मॉनिटरिंग डिवाइस खरीदी गई है जो भेजी जा रही है। साथ ही ऐसी ऑनलाइन व्यवस्था बना रहे हैं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा बच्चे की ऊंचाई वजन पोर्टल फीड करते ही पता चल जाएगा कि बच्चा कुपोषित है या नहीं, अगर कुपोषित है किस श्रेणी में है। ग्रामीण बच्चों की आमदनी बढ़ाने के साथ साथ कुपोषण दूर करने का प्रयास में कपिल सिंह कहते हैं, लाभान्वित परिवारों को गायों का वितरण। लाभान्वित परिवारों को गायों का वितरण किया जा रहा है। इन गायों के रख रखाव के लिए परिवार को हर माह नौ सौ रुपये की परिवार को हर माह नौ सौ रुपये की आर्थिक मदद भी की जाएगी। इसमें आमदनी बढ़ने के साथ कुपोषण से भी लड़ने में मदद भी मिलेगी। तो यहाँ पे बहनों के लिए एक अच्छी खुशखबरी है कि गांव जो है ये गाय की जो रख रखाव है परिवार जो करेगा उसको हर माह नौ सौ रुपये की भी आर्थिक मदद भी दी जाएगी। साथ में गाय के साथ गाय तो दिया जाएगा, साथ में आर्थिक मदद नौ सौ रुपये के हर महीने कि माता पिता की होगी काउंसलिंग। केंद्र पर पौष्टिक रेसिपी बनाने की ट्रेनिंग भी की जाएगी। तो पोषण उत्सव में लाभार्थियों को हर जन का आंगनवाड़ी केन्द्रों पर एक छत के दी, नीचे दी जाएगी। कुपोषण के बाद दैनिक आहार में कौन कौन सी पौष्टिक रेसिपी बना सकती हैं। उत्तर प्रदेश बाल विकास सेवा पुष्टाहार के निदेशक डॉक्टर सारिका मोहन ने बताया, ऐसी पहली बार है कि पोषाहार वितरण के समुदाय में भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए इतनी बड़ी संख्या में महिलाओं को शामिल किया गया है। स्वयं सहायता समूहों के गठन से लेकर इनकी महिलाओं को ट्रेनिंग देने, उनके बैंक खाते खुलवाने उद्देश्य है कि आंगनवाड़ी केंद्रों को मजबूत करना है। बेसिक शिक्षा विभाग के साथ मिलकर होने वाली आंगनवाड़ी केंद्रों में सर्वे पर डॉक्टर सारिका ने कहा, इनमें आंगनवाड़ियों में आधारभूत सुविधाओं का सर्वे किया जाएगा। इस आधारभूत सर्वे मतलब है इसकी फीडिंग शिक्षा विभाग के प्रेरणा ऐप पर, शिक्षा विभाग के प्रेरणा ऐप पर एक टैब बनाकर दर्ज रहेगी। आंगनवाड़ियों की सर्वे जो आधारभूत सुविधाओं का जो सर्वे किया जाएगा, उनकी मतलब सारी जानकारी आंगनवाड़ी में कि क्या है क्या नहीं है, बिल्डिंग किस तरह, बिजली की क्या दिक्कत है, ये सारी फीडिंग उसमें होगी प्रेरणा ऐप में जाकर। तो इसमें डॉक्टर सारिका मोहन बताती हैं कि पोषण तस्करी में हर खाद्य पदार्थ को दिखाया जाएगा कि किसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है, किसमें प्रोटीन ज़्यादा होता है। फिर लाभार्थी से पूछा जाएगा उस नाश्ते में, लंच में क्या खाया। जब पूरे दिन के उसके खाने का पता चल जाएगा तो उसके द्वारा ली गई कैलोरीज को बताया जाएगा।
जब लाभार्थी को पता चलेगा कि उसने कार्बोहाइड्रेट खाया या प्रोटीन नहीं खाया तो पोषण तस्करी के माध्यम से लाभार्थी की काउंसलिंग भी की जाएगी। आहार किस चीज़ में कमी है, आहार में किस चीज़ की कमी है, इस तरह की काउंसलिंग के बाद ही आंगनवाड़ी केंद्रों पर पुष्टाहार का वितरण किया जाएगा। तो I hope video पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लें। Thanks for watching.